स्टार्ट करें रात हमें एक स्पेसिफिक इंपुट मिली कर रात हमें एक स्पेसिफिक इंपुट मिली जिसमें हमें ये पता लगा कि जैश मुम्मद ड्रोन के जरीए एक पेलोड ड्रॉप करने वाला है अखनूर के पास में इस स्पेसिफिक इंफरमेशन पे जम्मू पुलीस की टीम एक वहां गई और उन्होंने वहां पे एंबुश लगाया और तकरीबन एक बज़े रात को एक ड्रोन नजर आया जिसने पेलोड को ड्रॉप करने के लिए हाइट नीचे की जिस वकत वो नीचे आया पुलीस टीम ने उस पे फाइरिंग की और ड्रोन को नीचे मार गिराया ड्रोन के साथ एक पेलोड था जिसकी जिसका वजन तकरीबन पांच किलो था और जो बहुत अच्छे तरीके से पैक्ट था उस पे एक आईडी थी जो तकरीबन तयार हालात में थी सिर्फ तार जोड के उसको प्लेस करने की जरूरत थी और वो आईडी में धमाका हो जाता ड्रोन की जो एक π्रिलिमिनरी अनालिसिस की गई है जिस पे ये बात सामने आई है कि वो एक हेक्जा कॉप्टर है 6000 उसके पंके हैं उस पे फ्लाइट कंट्रोलर है जी-पि-एस लड़ा हुआ है और इंटरेस्टिंग्ली उस ड्रोन की जो फ्लाइट कंट्रोलर है उसका जो सीरियल नमबर है और जो एक साल पहले ड्रोन कटुआ में गिरा था उसका सीरियल नमबर दोनों में सिर्फ एक डिजिट का फर्क है जो ये दिखाता है कि ड्रोन पार में जो तन्जीम है इन्हों ने एक ही सीरीज के कई फ्लाइट कंट्रोलर्स लिये हैं और मुब्तलिफ ड्रोन्स में लगा के वो भेजते रहते हैं जो प्रिलिम्नरी जानकारी मिली है वो ड्रोन एक एसेंबल ड्रोन है कुछ पार्ट चाइना के हैं कुछ पार्ट तैवान के हैं कुछ होंकों के हैं सब को मिला के ड्रोन बनाया गया है दूसरी और एक इंट्रिस्टिंग बात ये है इसमें कि ड्रोन का जो पेलोड गिरता है नीचे उसको एक स्ट्रिंग के जरीए गिराय जाता है और वो जो स्ट्रिंग है उसकी जो नवियत है वो तकरीबन जो एरपोर्ट में जो क्रेटर था जो बाम का क्रेटर था वहां से जो धागे बरामत हुए थे उसकी नवियत और इसकी जो स्ट्रिंग की नवियत है सेम है इससे ये लगता है कि एरपोर्ट ये कंफर्म होता है कि एरपोर्ट पे भी जो पेलोड ड्रॉप हुआ था वो भी ड्रोन के जरीए ड्रॉप हुआ था जो कठुआ में जो ड्रोन ड्रॉप हुआ था उसकी डिटेर अनालिसिस हुई थी तकरीवन 20 किलोमिटर लाइन अफ साइट की इसकी डिस्टेंस ट्रैवल करता है ये ड्रोन पेलोड कैपैस्टी 10 से 12 किलो मैकसिमम जा सकता है जैसे जैसे पेलोड कैपैस्टी बढ़ती है उसकी रेंज कम होती है अगर पेलोड कैपैस्टी 1 या 1.5 किलो है तो उसकी रेंज बढ़ जाती है पहले जो 1 के 47 वगरा गिराए गए थे वो तक्रीबन 12 से 13 किलोमिटर की रेंज पर गिराए गए थे आपको मैं ये बता दू कि पिछले डेड़ साल में जितने भी ड्रोन सॉटिज आई है उनके जरीए जो वेपन्स ड्रॉप किये गए हैं उनको मुक्तलिफ इंटेलिजेंस इंपुट्स के दौरा उनमें काफी भारी मात्रा में अभी तक अतियार और असला बरामद हुआ है जिसमें 16 AK-47 पिछले डेड़ साल में जितनी भी ड्रोन सॉटिज आई है 16 AK-47 ड्राइफल बरामद हो चुके हैं 3 M4 US मेड राइफल बरामद हुए है 34 पिस्टल बरामद हुए है 15 ग्रिनेड बरामद हुए है और 18 ID जिसमें की 15 छोटे ID और 3 बड़े ID ये बरामद हो चुके है साथ ही साथ एक दो ड्रोन सॉटिज ऐसी भी थी जिसमें की करेंसी भी उन्होंने ड्रॉप किया था 4 लाख रुपे अभी तक बरामद हुए है तो इस ड्रोन के गिराने से हमें उमीद है कि एक बहुत बड़ा हादसा जो जम्बू में हो सकता था जो की एक ID दमाके के द्वारा किया जा सकता था उसको रोक दिया गया है और साथ ही साथ आगे कि कुछ ड्रोन सॉटिज जो इस ड्रोन के जरीए होते उन पे भी रोक लगी है वहां पे आया नहीं अभी तक ऐसी कोई बात कनेक्शन नहीं मिली है मौके पे जब्द किया हो चाहे वो ट्रांस्पोर्टेशन के दोरान जब्द किया हो और कई लोगों को इसमें गिर्फतार भी किया गया है इस से ये पता चला है इनकी जो पूस्टाच के दोरान की जैश और लशकर में कोई धमाका कराए जाए या कश्मीर वाली की तरफ जो है उनके जो लशकर के ऑपरेटिवस या जैश के ऑपरेटिवस बैठे उन तक हत्यार पहुचाए जाए